गैंगस्टर lakhbir singh landa को भारत सरकार ने आतंकी घोषित कर दिया है। गैरकानूनी गतिविधि अधिनियम के तहत ये फैसला लिया गया है। मूल रूप से पंजाब और तरन तारण जिले का रहने वाला लांडा वर्तमान में Canada के एडमोंटन अल्बर्टा में रहता है। खालिस्तान समर्थक गतिविधियों में उसकी बड़ी संलिप्तता बताई जा रही है, जिसके बाद राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए ने उसके खिलाफ जांच शुरू की थी। गृह मंत्रालय ने आ, कल एक अधिसूचना जारी कर इस फैसले की जानकारी दी है। इस अधिसूचना के मुताबिक लांडा पाकिस्तान से भारत में तस्करी किए जाने वाले हथियारों और आईईडी डिवाइसों का मुख्य सूत्रधार है। उसके खिलाफ एनआईए ने कई बड़े मामले दर्ज किए हुए हैं। लांडा 9 मई 2022 को पंजाब पुलिस के खुफिया मुख्यालय पर हुए रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड यानी आरपीजी हमले का भी मास्टरमाइंड है। इस मामले में उसके खिलाफ पंजाब पुलिस और एनआईए ने केस दर्ज किया है। हालांकि Canada में उसके छिपे होने की वजह से उसकी गिरफ्तारी में सफलता नहीं मिल पाई है। लांडा Canada के खालिस्तान समर्थक तत्वों के साथ भी जुड़ा हुआ है। पंजाब पुलिस के मुताबिक लांडा पंजाब में आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए सीमा पार से अलग-अलग मॉड्यूल्स को इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस यानी आईईडी हथियार, इसके अलावा भी कई तरह के हथियार विस्फोटक की आपूर्ति करता है। पंजाब के साथ साथ वो देश के अलग-अलग हिस्सों में भी आतंकी मॉड्यूल को खड़ा करता है। साथ ही जबरन वसूली, हत्याएं, ब्लास्ट, नशीले पदार्थों और हथियारों की तस्करी करना भी उसके कामों में शामिल है। लांडा के खिलाफ 2021 में लुकआउट सर्कुलर जारी हुआ था भारत में और एनआईए ने इस पर इनाम भी घोषित किया हुआ है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने सितंबर महीने में बब्बर खालसा इंटरनेशनल के Canada स्थित आतंकी lakhbir singh landa और पाकिस्तान स्थित हरविंदर सिंह रिंदा सहित पांच आतंकवादियों के बारे में जानकारी देने के लिए नकद पुरस्कार की घोषणा की थी। आपको बता दें कि एजेंसी ने लांडा और रिंदा के बारे में जानकारी देने के लिए 10 लाख रुपए के इनाम की घोषणा की थी और इसके अलावा परमिंदर सिंह कैरा उर्फ पटूट, सतनाम सिंह उर्फ सतबीर सिंह और यदविंदर सिंह उर्फ यदविंदर सिंह पर 5-5 लाख रुपए का इनाम घोषित किया गया था। ये सारे लांडा के सहयोगी हैं। गृह मंत्रालय ने कल एक अधिसूचना जारी कर इस फैसले की जानकारी दी और इसके मुताबिक लांडा पाकिस्तान से भारत में तस्करी किए जाने वाले हथियारों और आईईडी डिवाइसों की निगरानी करता है। लांडा 9 मई 2022 को पंजाब पुलिस के खुफिया मुख्यालय पर हुए रॉकेट हमले का भी मास्टरमाइंड बताया जाता है और उसके बाद से ही सरगर्मी से पंजाब पुलिस और एनआईए उसकी तलाश कर रही थी। आपको बता दें कई केस उसके ऊपर दर्ज हैं, हालांकि वो फरार है और Canada में छिप कर बैठा हुआ है।
लांडा Canada के खालिस्तान समर्थक तत्वों से लगातार जुड़कर काम कर रहा है और पंजाब पुलिस ने यह भी जानकारी दी है कि लांडा पंजाब में आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए सीमा पार से अलग-अलग मॉड्यूल्स पर काम करता है, जिसमें इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस तो हैं ही, कई तरीके के आधुनिक हथियार हैं, विस्फोटक हैं, इन सभी को सप्लाई करने का काम करता है। पंजाब के अलावा कई भारत के कई हिस्सों में वो काम कर रहा है। वसूली, हत्याएं, ब्लास्ट, इस तरीके के काम, हथियारों की तस्करी करना। लांडा के खिलाफ 2021 में लुकआउट नोटिस जारी हुआ था और एनआईए इस पर इनाम भी 10 लाख की घोषित कर चुका है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।